चलिए सर एक muncipal tax के ऊपर क्वेश्चन, ये भी आपकी किताब का सवाल। कितने केसेस हैं? तीन। हम भी तीन केसेस बना लेते हैं। एक सवाल करते हैं muncipal tax पे, यानी सर तीन लाइन की आवश्यकता है हमें। एक, ओहो, दो, तीन। चलिए सर तीन केसेस है और तीनों केसेस को हम muncipal tax में कह देंगे। जी हाँ, सवाल हर किसी को सामने विजुअल होना चाहिए, नहीं विजुअल है मैं नीचे कर देता हूं, इतना ही सवाल है। सर केस नंबर वन, यानी one house, second house and third house. यहां एक पर्टिकुलर, ये सिर्फ प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन है, ऐसा सवाल पेपर में नहीं आएगा। हाँ थ्योरी आ सकता है इस पे से। सर सबसे पहले कहता है हाउस नंबर वन में, यहां पे ये याद रखिए क्या कहता है, number of identical unit. Sir यहां यानी दो घर हैं, एक घर के दो टुकड़े हैं। आइडेंटिकल यूनिट का मतलब पार्टीशन कर देते हैं, जैसे फर्स्ट फ्लोर ग्राउंड फ्लोर, तो यहाँ पे दो है। यहाँ पे नंबर ऑफ आइडेंटिकल यूनिट एक है, यहाँ पे नंबर ऑफ आइडेंटिकल यूनिट तीन है। सर इसका क्या मतलब होता है, अभी हम तेईस के सिचुएशंस देखेंगे, अभी क्लियर हो जाएगा। पहले तो हम स्टार्टिंग कर लेते हैं। Municipal value sir, municipal value कितने दे रखे हैं? एक बीस। अगला और तीसरे का साठ हजार। Fair rent, sir fair rent क्या है? डेढ़ लाख। उससे अगला सेवेंटी फाइव, उससे अगला तो सर अब देखते हैं हम हायर की बात करेंगे इसमें से, जो कि आएगा हमारा एफ आर डेढ़ लाख वन, एफ आर वन। अब इसके अंदर चेक करते हैं स्टैंडर्ड रेंट। स्टैंडर्ड रेंट क्या है? एक तीस, अस्सी, बहत्तर। सर इन दोनों में से लेंगे लोअर, जिसे बोलेंगे ई आर यानी एक्सपेक्टेड रेंट। तो क्या आएगा? एक छोटा सा सवाल रह गया कि muncipal tax, अगर house property की बात कर रहे हैं, मैं नोट में उसको मेंशन कर देता हूं, मुझे करते करते याद हो गया, मैं बीच में इंटरप्ट कर रहा हूं। नोट में अगर घर आपका, घर की बात कर रहा हूं, अगर सेल्फ ऑक्यूपाइड हुआ, यानी आप घर में खुद ही रह रहे हैं और muncipal tax आप पेड करते हैं, तो आपको नॉट अलाउड है। आगे सिचुएशन में मैं समझाऊंगा, ठीक है, बस एक छोटा सा नोट देना था, आगे सिचुएशन में समझा दूंगा। चलिए सर, स्टैंडर्ड रेंट भी ले लिया हमने। रेंट पर यूनिट देखिए क्या कहता है, ध्यान दीजिएगा, rent per unit per annum. तो सर एक्चुअल रेंट क्या होगा? एक चालीस, है ना, पर यूनिट है क्योंकि सत्तर, यहां पे दो यूनिट है, दो से मल्टीप्लाई, यहां पे कितने से मल्टीप्लाई? एक से, यानी, और सर यहां कितने से मल्टीप्लाई? तीन से, यानी तिरसठ हजार। सर अब इसके बाद इन दोनों में से हायर जो निकल के आ जाएगा सर जीएबी, जीएबी निकल के आएगा। जीएबी, जीएबी क्या है इन दोनों में से हायर? एक चालीस, इन दोनों में से हायर, इन दोनों में से हायर। अब माइनस करने की बारी आ गई muncipal tax जो हमने सीखा है अभी तक, उसको हमें अप्लाई करने का टाइम आ गया है। पहले में कहता है सर बारह हजार रुपए muncipal tax है, अच्छा दिख नहीं रहा। पहले में कहता है बारह हजार muncipal tax है, due but not paid. Due तो हुआ लेकिन पेमेंट नहीं किया जी मैंने अभी, तो क्या muncipal tax माइनस कर सकते हैं? नहीं कर सकते, जवाब है।
दूसरे में, पहले वाला समझ में आया क्यों नहीं माइनस किया? क्योंकि ड्यू पेड ही नहीं किया उसने, ठीक है। दूसरे में कहता है सर आठ हजार रुपए फॉर लास्ट ईयर, पिछले साल का आठ हजार पेड दिस ईयर, ठीक है सर, एंड नौ हजार रुपए current year due but not paid. तो कहने का मतलब है सर इस बार हमने आठ हजार पिछले साल वाला पेमेंट तो किया है, इस साल वाला नौ हजार पेमेंट ही नहीं किया, तो बताइए कितना माइनस करें? तो बिल्कुल सही जवाब यहाँ पे माइनस किया जाएगा, बच्चों ने सभी ने सही जवाब दे दिया, आठ हजार रुपए माइनस किया जाएगा, ठीक है। अगला थर्ड केस देखते हैं, थर्ड केस का आंसर कौन बताता है। साठ हजार इट इंक्लूड चौवन हजार paid advance in next nine year, कितना माइनस करें? नौ साल का एडवांस है, एक साल का नहीं, दो साल का नहीं, नौ साल का एडवांस, क्या हम माइनस कर सकते हैं या नहीं कर सकते? सर कर सकते हैं, पेड कर दिया ना आपने, कितना भी एडवांस पेमेंट करो कर सकते हैं। तो जवाब है सर साठ हजार। तो मेरे हिसाब से आपको ये जो इफ व्हाट आता है इस पॉइंट में वो क्लियर हो गया होगा। तो इस सवाल में हमने एनएवी निकालना सीख लिया, दैट इज 140। आपके किताब में वैसे सॉल्यूशन भी है, आप चेक कर सकते हो। तो ये कितना आ जाएगा, 72, 76 और ये 12। सर ये आ गया हमारा सवाल नंबर दो। किसी को कोई परेशानी कोई दिक्कत तो बता दीजिए, फिर हम अगले कॉन्सेप्ट पे चलेंगे। muncipal tax खत्म।